हे भोले नाथ, जब से हमारी बहुरानी यहां से ट्रांसफर होके दूसरे थाने में गई है ना, कुछ अजीब सा लग रहा है हमें, अब आप ही देखिये ना, लडने के लिए कोई हैं ही ने, इसलिए हम खुदी पर इल्जाम लगाते हैं और खुदी से लडते हैं, ने, हमें आपकी एक बात नहीं सुनिया, आप बस हमारे एक काम केजे, कुछ भी करके हमारी बहुरानी को वापस यहां लेके आये, हाँ, बस हाँ खुषपा जी अरे, पारवती मा, आज आज आप शिव जी नहीं है खुषपा जी मैडम सर, वो शिव जी के साथ थोड़ी बात कर रहे थे एक बात बताईए, आप ये शिव जी को अन्फ्यूज नहीं कर रहे हैं हम मतलब आज तक करिश्मा सिंग ने भगवान से क्या मांगा है, क्या चाहा है यही कि उनहें एक थाना इंडेन्देमेंटली चलाने का मौका मिलें, और अब जब वो मौका मिला ए मैडम तो सिग ने चुरशी और अब जब वो मौका मिला है तो आप उने वापस बला रहे है वहाँ हैं अन्झयूज हो जाएढ़ को जानते है, मैडम सर् एक और हमें लगता है कि वो अजस कर लेंगी हमें आपकी बहुरानी की काबिलियत पर पूरा भरोसा है वो तो हमें भी है मैडम सर मगर वो महिला पुलिस थाना नहीं है ना वहां तो पुरुशी पुरुशोंगे उनके इर्दगिर्द कैसे संभाल पाएंगी पुरुशों को हा तो वो कॉन सी महिला है मैडम सर हमारे कहने का मतलब है पुषपाजी कि आपकी जो बहुरानी है ना उनकी सिर्फ पैकेजिंग और तो वाली है उनकी अंदर से दो चार हट्टे कटे पुरुश तो ऐसे ही निकलाएंगे मैडम से पैने डोंट वरी वो सम्हाल लेंगे बिलकुल सही अपुषपाजी आपको पता है अच्छी बात तो यह कि कि करिश्मा मैडम अपने स्टाइल से थाना चला सकती है क्योंकि वहाँ पर जजबातों का प्रेशर नहीं होगा ना तो एकदम खुल के डंडों का इस्तमाल होगा सॉरी तुम ठीक हैरी हो संतोष करिश्मा सिंग अपना थाना अपने तरीके से चलाएंगे इनफेक्ट हमें लगता है कि एक बहुत अच्छा मौकाई करिश्मा सिंग के पास अपनी काबिलियत दुनिया और डेपार्टमेंट के सामने साबित करने का और जहां तक बात है उस नए थाने की तो आम शूर कि वहां पर उनका स्वागत उसी तरीके से किया जा रहा होगा जैसे कैसे चोका होना चाहिए अच्छा कि अखिए ना संगाता क्यों है नहीं दरोगा जी आया रूम का कोई स्वागत नहीं है शाद अनदर कोई सर्प्राइस रखाओगा नवाजा खोलो बंद है कल आणा ठाना बंद है? महिय का टोपा के रिए अमा दर्माजा खोलो अरे कहा ना बंद है बाद में आना ज्यादा जल्दी है तो बाजू में महिला पुलिस थाना है वहाँ चली जाओ महिया कसा सु महिया इतना मुश्किल से वह से या आया है महिया से वह नहीं जाना है देरररी रा देश तँनी देखेद हम का जाके आबत में आई एरे मैड़म, आप यहाँ आज सो थाना बंद है? यह ता थाना होचो बर्यास का डुपान है यह जब मन किया खोल लिया जब मन किया बं थाना होचो यह हमेशा खुला रहेगा और झै क्या टार्जन के घुम रहे हैं सबके सम्या पर दिन ताहाड यंग परदर्शन चल रहा है सबका, कपड़े पहने, यूनिफर्म पहने, सबकी सब जल्दी, कोई काईदा कानून नाम का चीज होता है नहीं होता है? नहीं हो, आज अचानक से सुभा सुभा एकदम आप हमारे थाने में, क्यों मैडम? अमारे टोपा हो का, सुभा सुभा आठ बज रहा है, हमारे लिए तो यहीं सुभा होता है ना मैडम? हां तो इस सुभा सुभा का अदट डाल लियो, क्योंकि हम रोज इतना सुभा सुभा यहां आएंगे और आप सबका इतना सुभा सुभा ड्यूटी लगेगा क्या, समझे की नहीं समझे? आप नहीं समझे मैडम समझाते हैं वर्दी पहन लिया हो गया हो गया मैडम मुड़े जी हमें स्थाने की नहीं इंचार्ज करिश्मा से पढ़ ले हो है तो उनका लिटर है उनका किनका शरकार का हां सरकार का आदेश है कोई शक नहीं मैडम हम को इसा क्यों लग रहे हैंगी अभी भी आप सब को फोड़ा शक है जैहिंद मैडम जैहिंद रे यार चंपक कपड़ कहा रख दिये यार हमारे यही तो रख कर गया था में मैय यह्या का साथु मय हैं और कितना मोगली घुम रहे हैं यापर सब एक साथ सामने का ही नहीं आते है हमारे ये कोन है भी नई इन चार्ज है वर्दी पहन ले नहीं तो पर्मानेंट उतर जाएगी अपना दे दियो क्या हो गया एक मिनट में बस अभी पहन ले दे क्या दुलन बन रहे हो क्या हाँ अदी में वह गया पैंट कहा है जी पैंट कहा है यूनिफॉर्म की वर्दी में पैंट भी होता है ना उसके भी ना धूरा होता है हा तो कहा है पैंट पैंट कहाँ मेरी अभी यहीं तो रख्यें है यह में यहीं रहे यहीं मिल गाए मड़ को़िए एक्यमनिट में पैंट लेते रहे- प्रेशाने की कोई बात नहीं होड़ा मैं यह तो हमारे यह का हर रोजका है वह क्या है कि थाने के पीसे जो रेल की पत्री जाती है ना जब भी कोई ट्रेन गुदरती है यह पूरा थाना बिचारा हिला जाता है पर वेसे आपको गारेंटी देते है मेरा, हाँ, खाना तभी गिरने नहीं वाला है हमारा, आप भी से रिलेक्स होके बेटी है आराम से, यहां पर तो सब कुछ अनर कंट्रोल ही है जी, वेसे भी मैं हूना, का ना में तुमारा, राज, वीर तोमर, हेट कंस्टेबल राज वीर सकते हैं, नहीं, मेरा कहने का मतलब, हेट कंस्टेबल राज करके बुला सकते हैं, आप चाहें तो अरो लड़के, तो ही ना पैसे लेंगे, हाँ? बहुत बहुत बढ़िया काम कियो, यह लो तुमाहे नाम हाँ वाह, बहुत बढ़िया इस बोड़ पर थाना प्रभुक के नाम के आगे पहली बार किसी महीला का नाम लिखा देख रहे हैं, तिल खुछ हो गया हमारा बगवान से बस यही कामना है कि इस नाम के नीचे जो है कभी किसी और का नाम ना आपाए बस अमा हम 10-15 दिनों के लिए आए हैं यहां टेंपररी ट्रांसफर हुआ है हमारा मारा बुल-बुल-पांडे सर ठीक हो कर हॉस्पिटल से वापिस आ जाएंगे और हम वापिस चले जाएंगे हमारे महीला फिलस्थाना क्या? हाँ मतलब सर्काल ने दिल तोड़ दिया जी हमारा एक महीला को थाना अधिकाली बना कर नारी शक्ति को जो प्रोटसाहिद भी किया तो सिर्फ दस पंदरा दिन के लिए यह तो गलत है ना मतलब गटिया हमारा मतलब है कि मैडम को सिर्फ पंदरा दिनों के लिए भेजने वाला जो आइडिया है ना यह गटिया है नहीं मतलब यहां कोई फाइल ढूनना होगा तो दो साल पहले फाइलों के सरोवर में कूदना पड़ेगा हमको हमारे मतलब का मोती चुनने के लिए कुन सा चल दो हमको जी ऐसा तू कोई केस है नहीं मेडम का मतलब करकरकर गयी है वो कौन करके गया है वो वो बुल बुल पंदे मेरा मतलब जहीन इंसान है, होस्पीटल जाते जाते एक एक केस चुन चुन कर सब निप्ता कर गए है और मैडम ऐसा निप्ता कर गए है कि उसके बाद कोई केस थाने में दरजी नहीं हुआ, यहां तक की फोन पे भी एक कम्प्लेन नहीं आया मैडम कैस आएगा कैसे, फोन बजेगा कैसे, तार होगा तो फोन बजेगा ना, कैसे केस आएगा यहां पर एक घंटा के अंदर अंदर अगर इस थाने का खल पूर्जा बराबर नहीं होगा, चौकस नहीं होगा, तो मैया कसम हम आगे आने वाले पंदरा दिन सबके जन्नुम बना देंगे, समझ में आया, जब भी आद करोगे, एक ही बात बोलोगे, दरोगा जी तेखे तो ब़ॉत तुम सा ना देखा, का समझे, का यह मूँ भाड़के का देख रहे हो हमको, अवाफ फोन नहीं बच सकता था, कोई चल के तो आ सकता था इंसान, कोई इंसान तो आया होगा कभी, लो नाम लिया और आ गया, आये आये क्या नाम ए आपका, अस नाम का है आपका, आपका, नाम अरे नाम बता रहा है हम हाँ Mr.. Mr Sundar तो.. Saraswati अच्छ Mr Sundar Saraswati पाल पाल और भी आगे कुछ आने वाला? नहीं जी पस इतना ही है? Mr Sundar Saraswati Paal जी आप बिल्कुल घबराईये मत आप एकदम सही पते पर आये आपको जो भी समस्य आना आप हमको बताईये हम आपको इंसाफ दिलाएंगे डंके की चोट पे दिलाएंगे आप हमें बस अपनी समस्य बताईये आइए हमारा देखे सुंदर सरस्वति पाल जी नाम तो हमारा सुंदर पाल है Saraswati हमारी मा का नाम वो क्या नाम जो कुछ भी अपनी मा के आशिरवात से हैं तो अपने नाम के साथ अपनी मा का नाम रखते हैं सुंदर सरस्वति पाल वाह क्या बात है नहीं मतलब आप जैसे लोग आजकल की जमाना में देखना बहुत कम मिलते हैं ना आपके जो विचार है हमको बहुत अच्छे लगे अब बताईए आपका क्या समस्या मैडम जी हमारी मा ने हमें औरतों का सम्मान करना सिखाया हमने किया हमेशा दिल से सम्मान किया और आज एक औरत हमारा मान सम्मान लूटने पर तुली हुई ये देखे देखे क्या किया हमारे साथ देखे देखे क्या किया उसने देखे कौन है ये औरत किसने यहाल किया तुमारा क्या नाम असका दॉली शर्मा जन्तू चले स्पाईल लेकर आओ हाल आ रही हुँ कुछ को मैडम मैडम एक मिनट मैडम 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 माडम साल मैंत सिंगम ओफ मास्फवन्यक यह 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 उचाये आप यह क्या हुआ आपके मेर नाम दॉली है और मैं बतारी हो की मैंने किसी का मूँ नुचलिय है किसका उसे कुट्टे का अब जब अब धब बत आये यह अब जब फुट्टा वाला हर कती इंसान करें तो उससा करें बैचारा नहीं कुट्टा का मून उचल नवा आपटा सबचल यहां? आप आये, आप बैठे आइगा हैं, आप आया अचैना कि यहां आप है आर जगा फाइलज गिरा दी यह लोग बैठे आई आई है आप बैठे प्लिस रलाक्स, बैठे चीता बद्णाम के पास से इन की लिए चाय लिए अओ मादम सरा, बार बार भूल जाते हैं, बदनमुआ का जहरीला चाय हम लोग बहुत पीछे छोड़ा हैं, हम लोगा थाना शिफ्ट हो गया है हाँ, हमारी गलती है, हम भूल जाते हैं, ठीक है, जहां से भी चाय लेकर आते हो, वहां से इन के लिए चाय ले ओ, ठीक है? अजय को बढ़ा, लाते है, अजय को जी बताईए, ऐसा क्या हो गया कि किसी का मूँ नोचने तक की नवबता गई? उसी लायक था वो, थोड़ी देर और सामने होता ना, तो उसका पूरा मूँ नोचलेती में, मेरी जिंदगी नर्क बना दी है उस गटिया इनसानने, गटिया आदमी, घुसा आता है ना बहुत, आपको पता है, मेरी कौटर में मेरा चो दर्वाजा है, कुचो कुचो कुच अबियों का मून हो चाहे, वो एक ही आदमी है, सुंदर सरस्वति पाल, मेडम जी, हमारा पब्लिकेशन हाऊस, रज्जो पब्लिकेशन, नाम तो सुना ही होगा हाँ, सोसाइटी में नाम है, रुतबा है, इजजत है हमारी, करोडों का टेक्स भरते हैं हम, अरे बड़े-ब हमारे ओफिस में आई, बोली जॉब चाहिए, प्रूफ रीडिंग की जो, अरे इंट्रिवू लेते ही समझ गई था, ना इसके पास क्वालिफिकेशन है, ना एक्स्पिरियंस है, पर बोली, जनोकरी की सक्त जरूर्द, जरूरत थी मैडम, डिवोर्स के बाद मैं खुद अ अपने पैरों पे खड़ा होना चाहती थी, और इस जॉब से मुझे वो सब मुछ मिल रहा था, पर जब उस कमीने को पता चला कि मैं डिवोर्स हूँ, तो उसने मुझसे कहा कि वो मेरी तकलिफ समझ सकता है, क्योंकि उसकी खुद की मा भी डिवोर्स ही थी, मुझे लगा, एक ही पत्थर से चोट खाए दो लोग, शायद एक दुसरे के दर्द को बहतर समझ सकते हैं, मुझे वो आदमी अच्छा लगा, पर मैं गालत थी, उस पर भरोसा करना मेरी लाइफ के सबसे बड़ी भूल थी, क्यों, ऐसा क्या हो गया, कुछ दिन तो ठीक चला मैट, फिर एक दिन डॉली मेरे कैबिन में आई, उसने मुझे प्रमोशन ओफर किया, मैं बहुत खुश हो गई, पर जब उसने कहा, वो मुझे प्रमोशन तो दे देगा, पर उसके बदले उसे, मुझसे क्या मिलेगा, तब मुझे उसके असल मन सुबे का पता चला, तो फिर, फिर अभी तो नोकरी लगी है, कहां से देंगे प्रमोशन, बस ब्लैकमेलिंग पर उतर आई, बोली कि हमें आते हैं तरीके मनवाने के, कैसे, कैसे तरीके, उसने पूरे आफिस में बात फैलानी शुरू कर दी, कि मैं गलत लड़की हूँ, कैरेक्टर लेस हूँ, काफी लोगों बहुत अच्छे से पेशाते थे, पर अब अब सब मुझे दूसरी नजर से देखने लगे, पाफ, डॉली, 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 रिलाक्स, शान्त हो जाओ, संतुष, पानी, कुषपजी ज़रा पानी दीजे प्लीज, जी, हम लाते हैं, एक बात बताओ, डॉली, तुम इसने कितनी शूरटी के साथ कैसे कह सकती है कि एक काम संदरपाल का ही है, यह, क्योंकि उसने आज भी मुझे बुलाया था अपने कैबन में, और कहां अभी भी वक्त है, और अभी भी वक्त है, और एक्सेप कर लो और ना तुम्हें बदनाम कर दूंगा, मेरे कैबन में आया और कुल्त भी वेजिट फखड़ी प्रमोशन चाहिए, प्रमोशन चाहिए प्रमोशन चाहिए. अपना ओरत होने का फाइदा उठा कर हमें बर्बाद करना चाहती है क्या सोच रही है मैडम? यही कि अभी तक चीता चाय लेकर क्यों नहीं आया है न मैडम से, राइट? आपके पास अपने बॉस के खिलाफ कोई सबूत है? नई पर मैं आपको यकीन दिला सकती हूँ कि मैंने जो कुछ भी कहा है उसका एक-एक लफ्स सच और सिर्फ सच है आपके खामोशी बता रही है आपको हमारी बात पर यकीन नहीं आखिर हैं तो आप एक औरत ही ना, मर्द को सही कैसे मानेंगे नसीब बहुत अच्छ है तुमारा कि हमारा इस्थाने में आज पहला देने हम नहीं चाहते कि पहला ही देन हमारे हाथों ना कोई हस्पताल पहुच जाए यह तो इतना घटिया अलजाम जो तुम इना भी लगाया ना इसके बाद तुम अपने दोनों पैरों पर जो खड़े हो यह तुम्हारा नसीब है यह तो अभी हॉस्पिटल में ना डॉक्टर डिसकॉशन कर रहे होते कि क्या करें हम इसके साथ इसका उपरेशन करें यह तोड़कर दुबारा बनाया जाए क्या डायलोग मारा है मेडम और रहा बात इंसाफ का ना तो इंसाफ जेंडर देखकर नहीं आता है वो हगदार देखकर आता है अगर तुम्हारा तुम्हारा बात मेरती बरका भी सच्छाई है ना तो तुमको इंसाफ मिलेगा और हम वादा करते हैं तुमसे कि हम तुमको इंसाफ दिलाएंगे, टंके की चोट पे दिलाएंगे. और ये तो सारा शेहर जानता है कि करिश्मा सेंग अपने वादा का कितना पक्की है. हम जानते हैं डॉली, हमें पूरा यकीन है कि तुमने जो कुछ भी कहा है वो बिल्कुल सच है. गबरामद, तर जुर्बा कहता है हमारा, कि सच के पास खुद को साबित करने के लिए कभी सबूत नहीं मिलता. क्योंकि सारे सबूत तो जुट को साबित करने के लिए लग जाते हैं, लेकिन सच सूरच की तरह होता है, जो कभी ना कभी कही ना कहीं से सामने आ ही जाता है. तुम्हारा सज भी सामने आएगा, तुम्हें इंसाफ मिलेगा, हम उस मुझरम को पकड़ेंगे भी, और तुम्हें तुम्हारी नौकरे भी वापस मिलेगी, वो भी पूरे मान सम्मान के साथ, ये हमारा तुमसे वादा है. प्रएफन शुवाथ कर दो, क्लिक शुवाथ एंडू है.